Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे aloe vera के फूलों की टेस्टी सी चटनी। aloe vera हमारे लिए बहुत ही लाभदायक होता है। इसका हर एक पार्ट, हर एक हिस्सा हमारे लिए बहुत लाभकारी होता है। तो उसी श्रेणी में आज हम aloe vera के फूलों की चटनी बनाएंगे। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाएंगे। इसके लिए हमने दो चम्मच तेल ले लिया है। उसमें एक चम्मच चने की दाल और एक चम्मच उड़द की सफ़ेद दाल हमने डाल ली है। और उसमें हम डालेंगे छः सात कलियाँ लहसुन की और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा और छोटे छोटे किए हुए प्याज। अगर आपको ऐसे छोटे प्याज ना मिले तो नॉर्मल प्याज को हम यूज़ कर सकते हैं। और एक हमने लिया है यहाँ पर टमाटर और बिल्कुल थोड़ी सी आधी चम्मच के करीब हम चीनी इसमें डालेंगे। आठ दस पत्ते करी पत्ता और तीन चार लाल मिर्चें सूखी हम इसमें डाल के इसको भूनेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे aloe vera के फूल और इनको दो चार मिनट पकाने के बाद हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हम इसमें एक चौथाई कप ग्रेटेड कोकोनट यानी ताज़ा नारियल कस के डालेंगे और इसको मिक्सी में बारीक पीस लेंगे। अब हम एक पैन में थोड़ा सा तेल और लेंगे और उसमें आधी चम्मच सरसों के दाने और आधी चम्मच उड़द की दाल, जीरा और दो छोटी लाल मिर्चें भूनेंगे और इसको एक तड़का बनाएंगे। दस से पंद्रह कड़ी पत्ता और थोड़ी सी हींग की चुटकी हम इसमें डाल के इसको भूनेंगे और जो हमारी चटनी हमने पीसी है इसके ऊपर से हम इसको डालेंगे। तो ये हमारी aloe vera के फूलों की चटनी बिल्कुल तैयार है। इसको हम इडली, डोसा या किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। वीडियो अगर थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर अवश्य करें और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो मिलते हैं इसी तरह की अन्य किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।